Hello friends, kitchen king channel में आप सभी का स्वागत है। आज आप लोगों के लिए और एक नई रेसिपी लेकर आई हूँ। आज बनाऊँगी मैं Egg Korma. सबसे पहले मैंने अंडे ले लिए और मैं कुकर में उबालूँगी तो मैंने पानी डाल दिया, इसमें थोड़ी सी नमक भी डाल दिया, ढक्कन बंद करके गैस जला लूँगी। मेरा लाइटर ख़राब हो गया है तो मैं ये छोटी वाली लाइटर से जला रही हूँ। देखिए मैंने कुकर गैस पर बिठा दिया, एक सीटी मार लेंगे हो जाएगा। यहाँ पर मैंने थोड़ी सी काजू लेके थोड़ा गर्म पानी करके काजू को भिगा लूँगी। इसमें काजू थोड़ी सी चाहिए तो मैंने वही कोई पचास ग्राम तक काजू ली थी। और देखिए मेरी कुकर में सीटी भी आ चुका है तो बॉइल्ड हो चुका था। अंडे ठंडा करने दिए थे, यहाँ पे मैं छील लूँगी। अंडा छील भी लिया, यहाँ पे छिलके उतार लिए। अब ये अंडे को क्या करूँगी मैं, एक चक्कू से ना थोड़ी ये इसके बीच बीच में कट लगा लूँगी। ये देखिए मेरी बेटी बना रही है, कट लगा रही है यहाँ पर चक्कू से। एक एक लाइन लगा के ऐसे चार पांच कट लगा लेंगे सीधा सीधा। इससे क्या होता है, जब हम मसाला से अंडे को भिगाएंगे, मसाले में डालेंगे ना अंडे को, तो उससे अच्छे से अंडे के अंदर आ जाता है। यहाँ पे मैं थोड़ी सी कलर के लिए कश्मीरी मिर्च पाउडर और नमक अंडे को इसी से मैरिनेट कर लेंगे। अब कढ़ाई में तेल डाल के अंडे को फ्राई कर लेंगे। हाई फ्लेम पे नहीं करना है, थोड़ा धीमी आंच पे करना है और अंडे को बार-बार हिलाते रहना है। इधर मैंने काजू ले लिया, इसमें मैं दो हरी मिर्ची डाल के काजू को पेस्ट कर लूँगी मिक्सर में। यहाँ पे मैंने कढ़ाई में प्याज डाल दिया, इसका मैं बेरेस्ता बनाऊंगी। ये देखिए ऐसे बनता है, धीमी आंच पे प्याज को भूनना होता है। दोबारा कढ़ाई में तेल डाल के तेल के साथ घी मिक्स करके थोड़ी सी इसमें इलायची और दालचीनी, काली मिर्च साबुत डाल देंगे और मिक्स कर लूँगी। इसमें झाग झाग इसीलिए हो रहा है ना, घी डाल दिया इसी वजह से। उसके ऊपर से मैंने यहाँ पे प्याज पेस्ट करके रखी थी, पिसा हुआ प्याज डाल देंगे। प्याज को भी भून लूँगी तेल के साथ अच्छे से। नमक डाल दूँगी। थोड़ी सी मैंने चीनी यहाँ पे ग्राइंड कर ली थी, चीनी का पाउडर मतलब भूरा डाल दूंगी। ये देखिए मैंने अदरक लहसुन हरी मिर्ची का पेस्ट डाल दूंगी। सब मसाला जो धनिया जीरा और ये कश्मीरी मिर्च पाउडर डालना है, इसमें हल्दी नहीं पड़ता है। मैंने थोड़ी सी दूध भी डाल दी थी और जो काजू और हरी मिर्च का पेस्ट की थी वो भी डाल दी थी। सबको अच्छे से भून लेना है, भून जाएगा तो जो अंडा फ्राई करके रखे थे वो इसमें डाल देंगे।
ग्रेवी में। ये देखिए अंडा फ्राई की थी, ये डाल दिया। और जो बेरेस्ता बना रखी थी मतलब प्याज भून रखे थे, उसको भी डाल देंगे। इधर बन चुका है, देखिए अच्छे से धीमी आंच पर पकाना है इसको बिल्कुल, आँच कम करके। देखिए मेरी ग्रेवी तो बन गई है, इधर मैं रोटी सेक ले रही हूँ। हम रोटी के साथ खाएँगे, वैसे आप चाहे तो चावल, पुलाव, किसी के साथ भी इसको खा सकते हो, पराठे। इधर मेरी बेटी सर्व कर रही है, टेबल पे आ चुका है खाना, देखिए। अगर आप लोगों को अच्छा लगे तो लाइक, कमेंट, शेयर ज़रूर कर देना मेरी वीडियो अगर अच्छा लगे। और रेसिपीज़ भी अगर अच्छा लगे तो लाइक कर देना फ्रेंड। और क्या क्या रेसिपी चाहिए आप लोग ज़रूर बताना। इसको कहते हैं Egg Korma. मैं Egg Korma बनाई थी, थोड़ा सा इसके ऊपर बेरेस्ता रख रही है। इसको बेरेस्ता बहुत पसंद है मेरी बेटी को। देखिए रोटी के साथ खा रहे तो बहुत टेस्टी बना था। ये थोड़ा मीठा बनता है मतलब हल्का मीठा, हल्का नमक, हल्का मिर्ची ऐसे बनता है। बिल्कुल ज़्यादा ना तेज़ मिर्ची, ज़्यादा ना तेज़ नमक। ये देखिए मसाले भी। और हैप्पी मैरी christmas दोस्तों, मेरी बेटी यहाँ केक बना रखी थी। Thank you.